Hello traders, welcome back to my channel. और आज इस वीडियो पे हम लोग Swing Trading से रिगार्डिंग जो है नेक्स्ट चैप्टर सीखने वाला है या नेक्स्ट टॉपिक सीखने वाला है। उम्मीद करता हूँ आपको जो हम लोग का पिछला वीडियो है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा होगा और काफ़ी कुछ सीखने को भी मिल रहा है। तो चैनल पे अगर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे और शेयर भी कर दे। I know आपको बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है, इसको बस हमेशा अपना एक नोट बनाए और वहाँ पे चीज़ों को मेंशन करें कि क्या क्या आपको मेन इंपॉर्टेंट लग रहा है, ताकि वहाँ पे आपको ईजिली समझ आए। ओके, तो चलिए आज का वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा चीज़ मैं बता देना चाहता हूँ। यहाँ पे आज जो है दिसंबर दो तारीख है, फ्राइडे का दिन है, आज मार्केट यहाँ पे एंड होता है। तो मैं आपको थोड़े देर पे जो है इस टेलीग्राम चैनल का आप जो राइट साइड में देख पा रहे हो इसका मैं एनालिसिस डालने वाला हूँ। हमें कौन से कौन से स्टॉक पे टारगेट स्टॉप लॉस सारे देखने को मिले हैं या फिर एंट्री नहीं मिला वगैरह वगैरह सारी चीज़ें मैं यहाँ पे आपको डिस्कस करूँगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग जो है अपना जो पढ़ाई है उसको समझते हैं और देखते हैं कि मैंने यहाँ पे आज आपके लिए क्या लाया है। तो देखिए यहाँ पे मैंने आपको जो है वन नोट पे लेके आ गया हूँ और यहाँ पे आज हम लोग डिस्कस करेंगे Swing Trading का जो है बहुत सारा मतलब होता है। ओके, तो आप यहाँ पे सबसे पहले ये डिसाइड करना कि Swing Trading जो आप करोगे तो वो लॉन्ग टर्म करोगे, शॉर्ट टर्म करोगे। जैसे कि यहाँ पे मैंने जो है आप डायग्राम पे भी देख सकते हो, ये स्पेशली मैंने आप लोगों के लिए जो है मेंशन किया है, आप देख सकते हो मैंने जितना कोशिश किया है एक अच्छा से उसको लिख के डायग्राम के वे पे प्रेजेंटेशन करने का जितना भी कोशिश किया है, उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छा लग रहा होगा। अच्छा लग रहा है तो कमेंट पे भी थोड़ा सा मुझे अच्छा अच्छा कमेंट भी बोल देना ताकि मुझे भी और अच्छा अच्छा फील हो। तो चलिए जो है शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आपको ये जानना पड़ेगा कि आप Swing Trading कर रहे हो तो आपको किस बेसिस पे Swing Trading करना है। जैसे कि यहाँ पे मैं आपको लेके चलूँगा कि यहाँ पे आप Swing Trading short term period के लिए करना चाहते हो या लॉन्ग टर्म पीरियड के लिए करना चाहते हो, या फिर आप स्टॉक के जो ट्रेडिंग होते हैं वो Swing Trading करना चाहते हो, जैसे कि मैं अपना टेलीग्राम चैनल पे करता हूँ वैसे ही। क्या आप इंडेक्स ट्रेडिंग करना चाहते हो Swing Trading, जैसे इंडेक्स कह लीजिए, यानी कि जो अभी फिन निफ्टी हो गया, निफ्टी फिफ्टी हो गया, बैंक निफ्टी हो गया, ये सारी चीज़ें जो होती है वो इंडेक्स कहा जाता है। ऑल राइट, तो आप सिर्फ उसी में काम करना चाहते हो। ये टोटली जो है आप पे डिपेंड करता है कि आप जो है किस तरीके का ट्रेडर बनना चाहते हो, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट ट्रेडर बनना चाहते हो, शॉर्ट टर्म या स्टॉक पे ही सिर्फ अपना Swing Trading स्ट्रेटेजी अप्लाई करना चाहते हो, सिर्फ बैंक निफ्टी या फिर निफ्टी पे, ये चीज़ आप पे ऊपर डिपेंडेंट है, ठीक है। ये सबसे पहला पॉइंट आपको डिसाइड करना पड़ेगा। कभी भी आप ये गलती मत कीजिएगा शुरुआत में कि मैं यहाँ बैंक निफ्टी पे भी ट्रेड करूँगा, इंडेक्स में भी ट्रेड करूँगा, स्टॉक में भी ट्रेड करूँगा, ऑप्शन बाइंग करूँगा, ऑप्शन सेलिंग करूँगा, ये कभी भी ये गलती मत करना, ठीक है। और यहाँ पे हमेशा पहले डिसाइड कर लो आप इक्विटी पे काम करोगे या फिर आप इंडेक्स में काम करोगे या फिर आप लॉन्ग टर्म Swing Trading के लिए प्लान कर रहे हो, जैसे कि आपके पास अगर टाइम नहीं हो। ओके, अब सेकेंड पॉइंट पे आते हैं। काफ़ी सारे लोग यहाँ पे क्या गलती करते हैं कि हम लोगों ने डिसाइड तो कर लिया, चलिए हम लोग जो है अपना Swing Trading जो है इक्विटी का स्टार्ट कर लेते हैं। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं सीपीयू बाय कर लूँगा, एक अच्छा सा पचास हज़ार वाला ग्राफिक्स कार्ड लगा के एकदम चकाचक, दो तीन मॉनिटर लगा लूँगा, स्क्रीन लगा लूँगा और कीबोर्ड माउस भी लगा लूँगा और यहाँ पे मैं धन पे डिमांड अकाउंट ओपन करूँगा और यहाँ पे मैं जो है बैंक से लोन उठा के इतना पैसा ले आऊँगा या फिर कहीं से भी उधार मांग के ले आऊँगा और ट्रेडिंग स्टार्ट कर दूँगा। बिल्कुल ये गलती मत करना, ठीक है, क्योंकि ये गलती बहुत सारे लोग ऑलरेडी कर चुके हैं, तो उन गलतियों से हम लोग को सीखने को मिलेगा और वही गलती मैं आपको करने से भी रोक रहा हूँ, तो ये गलती मत कीजिएगा। आपको बस एक छोटा सा लैपटॉप चाहिए होगा और कुछ नहीं चाहिए होगा। अगर आपके पास एक लैपटॉप है तो उसी से ही आप बहुत कुछ सीख सकते हो। इनफैक्ट मोबाइल से भी सीख सकते हो, लेकिन मोबाइल में थोड़ा सा स्क्रीन की वजह से वो इशू हो जाता है, बट मैं मान के चल रहा हूँ कि आपके पास एक लैपटॉप तो होना ही चाहिए, ठीक है, चाहे वो पुराना हो या फिर सेकेंड हैंड आप कहीं से भी जुगाड़ कर सकते हो, सेकेंड हैंड का भी आजकल तो फैसिलिटी है, तो आप ये भी कर सकते हो। उसके बाद धन पे डीमैट अकाउंट आप ओपन करो, ठीक है, लेकिन आप वहाँ पे एक छोटा अमाउंट से स्टार्ट करो। जस्ट फॉर एग्जांपल 5000 रुपीज़ से भी आप स्टार्ट कर सकते हो, टेन थाउजेंड रुपीज़ से भी आप स्टार्ट कर सकते हो, क्योंकि आप इनिशियली सीख रहे हो। कुछ लोग ऐसे ही करते हैं, डायरेक्टली पचास हज़ार लेके आते हैं, एक लाख लेके आते हैं, पाँच लाख लेके आते हैं और एक ही बार हवा कर देते हैं। तो ये आपको हवा वाला काम नहीं करना है, आपको स्टेप बाय स्टेप चलना है और सीखना है सबसे पहली चीज़ कि काम कैसे करता है भाई swing trading stock market. All right, अब आते हैं नेक्स्ट पार्ट पे। यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे मैंने कुछ चीज़ें लिखा है कि आपको कितना टाइम इन्वेस्ट करना चाहिए Swing Trading के लिए। सबसे पहले तो टाइम आपको डिसाइड करना पड़ेगा, क्या आप Full Time देना चाहते हो या Part Time देना चाहते हो, ये आपको डिसाइड करना पड़ेगा। देखिए Full Time trading उन लोगों के लिए है जिनका कोई काम धंधा नहीं है, ठीक है, मेरे जैसा। हालांकि मैं थोड़ा सा काम करता हूँ बट स्टिल कह सकते हैं मेरा कोई काम धंधा नहीं है। स्टिल मैं Full Time trader पे ही आता हूँ। मेरा काम ही है कि मैं रिसर्च करूँ और वहाँ पे अपना टेलीग्राम ग्रुप में अपना जो है अपना रिसर्च प्रोवाइड करूँ। बट स्टिल जो है अगर आप यहाँ पे Part Time कर रहे हो Swing Trading या फिर करना चाह रहे हो तो भी वो बहुत अच्छी बात है। Full Time trading के लिए बहुत सारी मतलब कि मैं अभी जो है थोड़ी देर पे डिस्कस करने वाला हूँ कि यहाँ पे क्या-क्या डिसएडवांटेजेस है mostly. But Part Time trading के लिए अगर आप इसको चुन रहे हो या फिर चूज़ कर रहे हो तो आपके लिए बहुत ही अच्छा अभी अपॉर्चुनिटी है एज अ Swing trader, ठीक है। इंट्राडे का तो मैं बात आपसे कह चुका हूँ कि यहाँ पे अगर इंट्राडे अगर आप चूज़ कर रहे हो तो आपका लॉस जो है वो मतलब कह सकते हैं, क्योंकि इंट्राडे में आपको प्राइस एक्शन देखना पड़ेगा। और मैंने ये पार्ट जो है पिछले वीडियो पे कवर किया कि क्या-क्या आपको मेन चीज़ करना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी हम लोग जो है सेकंड पॉइंट पे आते हैं। देखिए अगर Full Time जॉब अगर आप करते हो और आप अगर Part Time trader चूज़ करते हो तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि आप वहाँ पे छोटा-छोटा इन्वेस्टमेंट करते हो और आपको बहुत अच्छा रिटर्न मिलता है।
सेकंड होता है कि अगर आप कोई भी चूज़ करते हो, चाहे वो Full Time trader हो, मैं दोनों का पॉइंट ऑफ व्यू लेके बात कर रहा हूँ, चाहे आप Full Time trader हो या Part Time trader हो, तो उस हिसाब से अपना जो टाइमिंग है वो सबसे पहले आपको यहाँ पे एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले आपको एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, चाहे वो आप Part Time हो, Part Time हो मतलब कहीं ना कहीं आप जॉब कर रहे होगे या फिर कहीं पे काम कर रहे होगे, तो जब आपको टाइम मिलता है तो तब आपको मार्केट को कितना टाइम देना है, कितना टाइम नहीं देना है, वो आपको जो है देखना पड़ेगा। Full Time trader हो तो आपको तो एडजस्टमेंट करना ही नहीं पड़ेगा, आपको Full Time मार्केट को देना पड़ेगा। ऑल राइट, यहाँ पे कुछ लोगों का ये एक छोटा सा मिथ है कह सकते हैं, या फिर छोटा सा एक हवा है कह सकते हैं। उनका मानना होता है कि Full Time जो ट्रेडर होते हैं उनका मतलब होता है स्क्रीन के सामने जो है चौबीसों घंटे बैठे रहो या फिर मार्केट आवर्स में 9:15 से लेके 3:30 तक का बैठे रहो, इनका मतलब Full Time का ये होता है। बट अकॉर्डिंग टू जो मतलब जो ट्रूथ है, अकॉर्डिंग टू जो सच्चाई है, वो कभी ये नहीं कहता है कि आप Full Time trader हो तो आपको जो है यहाँ पे मार्केट में पूरा ही टाइम बैठना पड़ेगा। नहीं, ऐसा कोई भी रूल नहीं है। इनफैक्ट मैं तो ये बोलता हूँ कि अगर आप Full Time बैठते हो मार्केट के आवर्स पे तो उसका अपोजिट होने लगता है। मतलब आप सिर्फ वहाँ पे ट्रेड खोजते रहोगे और आपको मतलब एक चूल मचा रहेगा कि भाई मैं यहाँ पे तो घुस के रहूँगा और यहाँ से पैसा निकल के रहूँगा, जो कि बिल्कुल ही गलत ही इंटेंशन है, गलत ही आइडिया है। ये आप कभी भी गलती मत करना। ऑल राइट, ये जो रूल मैंने आपको बता रहा हूँ ना, ये आप कॉपी में नोट डाउन करो या फिर कहीं नोट्स बना लो, काफ़ी हेल्प रहेगा। जो ये चीज़ें मैं बता रहा हूँ, ये छोटी-छोटी गलतियाँ ही आपको बड़े लॉसेस से ही बचाता है। ऑल राइट, तो अब आते हैं नेक्स्ट टाइम, जो अगर Full Time trader है तो उनके लिए क्या-क्या डिफ़िकल्टीज फेस करना पड़ता है वो मैं आपको मैं बता रहा हूँ इस नोट पे, ठीक है। अगर आप एक बार चूज़ कर लेते हो कि Full Time trading आप कर रहे हो, इसका मतलब आपको अपना घर, आपका जो खर्चे, आपके जो, जो एक्सपेंसेस है वो आपको मार्केट से ही पैसा कमा के अपना ज़िंदगी आगे गुजारना है। इसका मतलब Full Time trader का ये है, कहीं आप साइड बिजनेस नहीं कर रहे हो, कुछ नहीं कर रहे हो, आप सिर्फ मार्केट से ही जो है पैसा कमा के अपना घर चलाने वाले हो, दाल रोटी खाने वाले हो, ठीक है। तो इसके लिए आपको पहले तो भाई एक्सपीरियंस आपका होना चाहिए, और ये एक्सपीरियंस को गेन करने के लिए कई महीने लगते हैं या फिर कई साल लगते हैं। ये डिपेंड करता है कि आप कौन से ट्रैक में जा रहे हो, ठीक है। आप सीधा ट्रैक में जा रहे हो या टेढ़े मेढ़े ट्रैक में जा रहे हो, तो वो डिपेंड करता है कि वो आपका एक्सपीरियंस कितना लगता है, ठीक है। अब जो मैं करता हूँ कि जो भी Full Time trader कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा आपको थोड़ा सा मार्केट का टाइम देना पड़ता है, ठीक है। तो अभी उतना टाइम नहीं दे पाता हूँ, इसीलिए आप देख पा रहे होगे कि टेलीग्राम चैनल पे भी उतना अपडेट नहीं आ पाता है, बट मैं कोशिश करता हूँ टाइम निकाल के आपको जो है लेटेस्ट अपडेट दे सकूँ अपना टेलीग्राम चैनल पे, ठीक है। और मैंने दिया भी है, अगर आप मेरे प्रीमियम ग्रुप में जुड़े हुए हो तो। तो जैसे कि यहाँ पे मैंने कहा कि आपको बहुत ज़्यादा टाइम देना पड़ेगा मार्केट को, तभी जाके आप उसमें रिसर्च कर पाओगे। और रिसर्च भी देखो, मार्केट खुलने से पहले भी आप रिसर्च करोगे, मार्केट चलने का टाइम भी आप रिसर्च करोगे और मार्केट ख़त्म होने के बाद भी रिसर्च करते रहोगे। देखिए Full Time trader का तो काम यही है कि वो रिसर्च ही करता रहेगा, पूरा मार्केट को ही रिसर्च करता रहेगा, ठीक है। तो ये बहुत थोड़ा सा हेक्टिक काम हो जाता है जो कि काफ़ी लोग ये नहीं कर पाते हैं, इसीलिए वो ज़्यादातर जो है वो छोड़ ही देते हैं, या फिर वो कहीं पे कॉल पे डिपेंड रहते हैं, या फिर कहीं पे पेड सर्विसेज लेते हैं, या फिर अकाउंट हैंडलिंग कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे रिसर्च वाला काम थोड़ा सा यहाँ पे हेडेक हो जाता है, तो ये काफ़ी लोग नहीं कर पाते हैं। बट अगर आप इसको एज ए जॉब चूज़ कर रहे हो या फिर आप इसको एज ए ट्राई करना चाहते हो, तो ये सारी चीज़ें आपको मतलब करनी ही पड़ेगी। तो चलिए अभी नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं। देखिए यहाँ पे मैं हर लोगों को यही चीज़ कहता हूँ, मतलब सेम चीज़ कहता हूँ कि देखिए ज़रूरी नहीं है कि आप हर स्टॉक पे ट्रेड करो, ठीक है। यहाँ पे आपको बहुत सारे ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिलेंगे, ठीक है। मार्केट आज खुला है, कल भी खुला है, परसों भी खुला रहेगा और नरसों भी खुला रहेगा। इसका मतलब ये नहीं कि आज का आज जो है हम लोग सारा ट्रेड कर दे, कहीं पे भी बाय कर दे, कहीं पे भी सेल कर दे। हमें जो हमारा जो प्रेडिक्शन है, जो कहते हैं ना, प्रेडिक्शन से ही ज़्यादातर लोग मार्केट में लॉस करते हैं। बट वैसा हमें करना नहीं है, हमें प्रॉपर रिसर्च करना है सबसे पहले, उसके बाद हमें आइडिया लगाना है कि यहाँ पे हम लोगों को स्टॉक कहाँ से जाएगा, ऊपर जाएगा, नीचे जाएगा, टप्पा खा के और ऊपर जाएगा, कि जो भी हो, ठीक है। तो उस पर डिपेंड करता है कि हम लोग कैसा वहाँ पे रिसर्च करते हैं। और उसके बाद अगर आप Full Time trading करते हो तो बहुत ज़्यादा आपको डिसिप्लिन फॉलो करना पड़ेगा और इमोशन लेस होना पड़ेगा, क्योंकि काफ़ी सारे ट्रेडर्स इमोशन से ज़्यादा भरे हुए होते हैं, क्योंकि अगर उनका एम टी एम रेड होने लगता है तो उनका जो है हार्ट बीट फास्ट होने लगता है। इनफैक्ट मेरा भी होता है, अभी भी मेरा भी होता है, तो मैं कोशिश करता हूँ उसको थोड़ा सा मैं इमोशन लेस हो सकूँ। तो उसके लिए आपको जो है पूरा डिसिप्लिन फॉलो करना पड़ेगा। अगर आपने डिसिप्लिन फॉलो किया, रिस्क मैनेजमेंट फॉलो किया, रिस्क मैनेजमेंट के बारे में भूल जाइए, मैं आपको जो है आने वाले टाइम पे मैं बताऊंगा कि क्या है क्या नहीं। तो ये सारी चीज़ें अगर आप फॉलो करते हो तो आप डेफिनेटली जो है मार्केट पे बहुत ही लंबा चलोगे। और आखिरी बात ये है कि अगर आप कहीं पे जॉब कर रहे हो तो आप जॉब को छोड़ो मत, आप जॉब को करते रहो। आप ये मत करो कि Full Time trading के लिए मैं जॉब ही छोड़ दूँ, ऐसा गलती मत कीजिएगा। आपको पहले सीखना पड़ेगा, एक्सपीरियंस लेना पड़ेगा, उसके बाद जो है हम धीरे-धीरे चीज़ों को आगे बढ़ाते जाएंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे जो मैंने लिखा हुआ है ट्रेडिंग जनरल, ठीक है, ये जो चीज़ें हैं ट्रेडिंग जनरल, ट्रेडिंग को कैसे इंप्रूव करेंगे, ये सारी बातें हम लोग बाद में करेंगे, ठीक है। इस वीडियो पे ज़रूर बने रहिएगा, चैनल के साथ जुड़े रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी करते जाइएगा। इस तरीके के जो कंटेंट है मैं आपको लेते आऊँगा और ये कंटेंट कहीं नहीं मिलेगा, कहीं नहीं मिलेगा। आप चाहें तो पूरा यूट्यूब सर्च कर डालिए। ऑलराइट, तो चलिए अभी लास्ट पार्ट पे आते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर आप पार्ट टाइम करना चाहते हो तो वो कौन-कौन लोग कर सकते हैं जनरली, इसका बात हम करेंगे। तो देखिए, अगर आप पार्ट टाइम चूज़ कर रहे हो ना, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं आप कहीं पे Full Time जॉब कर रहे हो, ठीक है। इसका मतलब होना चाहिए कि आप अगर Full Time जॉब कर रहे हो और आप पार्ट टाइम Swing Trading करना चाहते हो, इसका मतलब होता है कि आपको हफ्ते में कुछ घंटे आपको टाइम देना पड़ेगा रिसर्च के लिए, ताकि आप कुछ जान सको कि भाई आज मार्केट क्या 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 नहीं क्या, या फिर वीकली पे एक बार देखो कि कुछ घंटे बैठो कि हाँ यहाँ पे हुआ क्या है क्या नहीं हुआ है, ये सारी चीज़ें आपको देखनी ही पड़ेगी। उसके बाद आपका पैशन होना चाहिए भाई। अगर आपका पैशन ही नहीं है स्टॉक मार्केट में सीखने का, काम करने का, ट्रेडिंग करने का, तो फिर आप भूल जाओ Swing Trading या फिर इंट्राडे ट्रेडिंग, कुछ भी ट्रेडिंग मत करो। मैं सिंपली मना कर रहा हूँ, ट्रेडिंग ही मत करो, अपने पैसा को एफडी में रख दो, वो इनफैक्ट बाकी जगह से सेफ रहेगा, या फिर म्यूचुअल फंड्स में डाल दो, सीधी सी बात है। उसके बाद अगर आप कंसिस्टेंटली डिसिप्लिन फॉलो करोगे तो आपके लिए Swing Trading पार्ट टाइम बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है। उसके बाद अगर आप यहाँ पे ट्रेड कर रहे हो खुद के एनालिसिस पे, खुद के रिसर्च पे, तो वो और भी बेटर है आप लोगों के लिए। बट अगर आप यहाँ पे जो है न्यूज़ चैनल्स वगैरह, जैसे मैं नाम तो नहीं लूँगा, बट न्यूज़ चैनल वगैरह वगैरह आप अगर फॉलो कर रहे हो, वहाँ पे बाय सेल या फिर कोई भी टेलीग्राम चैनल हो गया, पेड सर्विसेज हो गया, ये सब चीज़ें अगर आप कर रहे हो तो आप यहाँ पे खुद का पैसा जो है रिस्क पे ही डालने वाले हो। ऑलराइट, तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है और यहाँ पे कोई गलती करना नहीं है। ऑलराइट, तो ये आपको मैंने छोटा सा जो है व्यू आपको समझा दिया कि Swing Trading आपको कैसा वाला चूज़ करना है, कौन सा वाला चूज़ करना है, आपको टाइम मैनेजमेंट कैसे करना है, मैंने सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया। काफ़ी जनों ने मुझे रिक्वेस्ट किया कि सर हमें भी आपका टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना है, बट यहाँ पे हम लोग जो है अपना एग्जिस्टिंग ब्रोकर को छोड़ना नहीं चाहते, उनके लिए एक बेस्ट सोल्यूशन मैं लेके आया हूँ कि आपको बस यहाँ पे टू फिफ्टी रुपीज़ पेमेंट करना है। बहुत ही नॉमिनल फीस है, बहुत ही कम चार्जेस है। यहाँ पे आपको वन मंथ का वैलिडिटी देखने को मिलेगा और साथ ही साथ यहाँ पे आपको पोजिशनल ट्रेडिंग का जो भी इक्विटी मैं रिसर्च करता हूँ वो आपको लाइव देखने को मिलेगा। आप देख सकते हो राइट साइड पे मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, यहाँ पे यहाँ पे आपको प्रीमियम पीडीएफ्स मिलेंगे और लर्निंग वीडियोस भी साथ में मिलेगा। उसके साथ आपको लाइव मेंटरशिप सपोर्ट भी मिलता है। यहाँ पे आपको proper entry, stop loss, target सब कुछ मिलेगा। अगर उसमें रिस्क इन्वॉल्व है वो तो वो भी लिखा हुआ आएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे सफिशिएंट टाइम मिलेगा एंट्री करने के लिए। ये नहीं कि अभी करंट मार्केट प्राइस जो चल रहा है तभी का तभी हम एंट्री करेंगे, नहीं, आपको सफिशिएंट टाइम मिलेगा वहाँ लेवल पे आने के, उसके बाद परफेक्ट एंट्री आपको मिलेगा। यहाँ पे आपको टू स्टॉक का रिसर्च मिलेगा और जैसे ही आप पेमेंट करते हो आपको तुरंत का तुरंत एक्सेस मिल जाता है। अगर आप टू फिफ्टी रुपीज़ इग्नोर करना चाहते हो तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे आ जाना है और यहाँ पे आप देख पा रहे हो धन लिखा हुआ आ रहा है। सिंपली आपको इस लिंक को क्लिक करना है। जैसे ही आप इस लिंक को क्लिक करोगे तो आपका कुछ इस तरह का शो होने लगेगा। यहाँ पे आपको सिंपली जो है इस पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद जो है यहाँ पे आपका जो भी डिटेल्स है आपका यहाँ पे शो होने लग जाएंगे। अगर कुछ भी डाउट होता है तो आप हमें व्हाट्सएप पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। वीडियो अगर अच्छा लगा डेफिनेटली वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मिलते हैं अगले वीडियो पे। तब तक के लिए अपना ख्याल भी रखिएगा। Good bye, take care.